जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Nokari Khabar डॉट कॉम के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे MES military engineer services की तरफ से आ चुकी साल 2023 के लिए नई भर्तियों के बारे में, जहां पे आप सभी के लिए एक बार फिर से भर्तियों के Notification Out कर दिए गए हैं। आगे इस वीडियो में नोटिफिकेशन को डाउनलोड करेंगे, आपको कंप्लीट जानकारी प्रोवाइड कराएंगे। आप सभी को MES डिपार्टमेंट के अंदर जेई की, स्टोनो की, एमटीएस की, मेट की पोस्टें देखने को मिलेंगी और इनके अलावा भी कई सारी वैकेंसीज हैं जिनके लिए आप लोग आवेदन कर पाएंगे। पोस्ट नेम के बारे में आगे डिस्कस करेंगे। इसके अलावा आपको बता दें, टोटल आपको 6600 से भी ज़्यादा नंबर ऑफ वैकेंसी देखने को मिलेगी नोटिफिकेशन में, लेकिन फर्स्ट स्टेप के अंदर आपको 4599 के लगभग वैकेंसियों पर आवेदन करने का मौका मिलेगा। ऐसा आपको आगे दिखाएंगे कहाँ लिखा हुआ है, क्या नोटिफिकेशन का रूल है। बस आप सभी से रिक्वेस्ट होगी कि अगर आप लोग MES vacancy के इंतजार कर रहे थे और MES डिपार्टमेंट को ज्वाइन करके एक अच्छी सी परमानेंट डिफेंस गवर्नमेंट जॉब पाना चाहते हैं तो इस वीडियो में आखिरी तक जरूर बने रहिएगा। अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको आपके काम की लगे तो इस वीडियो को एक लाइक करने के बाद आगे आने वाली वीडियो की अपडेट को देखने के लिए Nokari Khabar यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। दोस्तों, आवेदन करने के लिए आपकी एज 18 से लेकर 30 साल के बीच में होनी चाहिए। 10वीं पास, 12वीं पास और ग्रेजुएशन वाले कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। इसके अलावा डिफेंस जॉब है, ऑल इंडिया लेवल पर आपको आवेदन करने का मौका मिलेगा। साथ ही साथ मेल एंड फीमेल, महिला पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट भारत के किसी भी राज्य से आवेदन कर सकते हैं। वेतन आपको अलग अलग पोस्ट के हिसाब से दिया जाएगा, जो कि आगे नोटिफिकेशन में बताया जाएगा। इसके बाद आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का लिंक और इंपॉर्टेंट लिंक दिया जाएगा, जहां से आप लोग आवेदन कर पाएंगे। इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में जानकारी दी जाएगी। काफ़ी सारे लोग MES की इस भर्ती का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन अभी तक उनको डेट्स के बारे में कोई जानकारी नहीं मिली है। तो चलिए नोटिफिकेशन चेकआउट करते हैं, उसके बाद आपको आगे की जानकारी दे देते हैं। तो दोस्तों, नोटिफिकेशन ओपन हो चुका है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। नीचे आएंगे तो देख पाएंगे distribution of vacancies for recruitment year 2022, यानी 2022 के लिए भर्तियों के Notification Out किए गए हैं। यहाँ से जब आप लोग नीचे आएंगे तो आपको भर्तियों की जानकारी दी गई है। जैसे आप लोग स्क्रॉल करेंगे, नोटिफिकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए नेम ऑफ द पोस्ट है, क्लास ऑफ पोस्ट है, यहाँ पे आपको अथॉरिटी मिल जाएगी और इसके बाद यहाँ पे authority to issue appointment letter यहाँ पे देखने को मिलेगा, यानी कि किसके पास अथॉरिटी है इन भर्तियों के अपॉइंटमेंट लेटर को इशू करने का, जारी करने का। यहाँ पे देखिए डी मैन यानी ड्राफ्ट्समैन की पोस्टें ग्रुप बी के अंदर, सुपरवाइजर की पोस्टें मिलेंगी ग्रुप बी के अंदर, एसके यानी स्टोर यहाँ पे कीपर हो सकता है, स्टोर क्लर्क भी हो सकता है, सेकंड की पोस्टें ग्रुप सी के अंदर, सीएमडी की पोस्टें ग्रुप सी के अंदर, चौकीदार की पोस्टें मिलेंगी, केन मैन की पोस्टें मिलेंगी, मीटर रीडर की पोस्ट मिलेंगी और मेट की पोस्टें यहाँ पे आपको ग्रुप सी के अंदर में देखने को मिलेंगी। ये तो हो गई शॉर्ट में पोस्ट भर्तियों की डिटेल। और इसके बाद अगर हम डिटेल में बात करें तो जब आप लोग यहाँ से स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि भर्तियों का पूरा का पूरा यहाँ पे सेक्शन बना हुआ है और इस सेक्शन के अंदर आपको कैटेगरी वाइज वैकेंसी मिलेंगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं S C, E C, C C, W C, N C और इसके अलावा number of vacancy, mode of filling के बारे में जानकारी दी गई है। यहाँ से आप लोग पोस्ट नेम के बारे में जानकारी ले सकते हैं। अगर बात करें टोटल कितनी नंबर वैकेंसियों के बारे में यहाँ पे जिक्र किया गया है तो छः हज़ार छः सौ सत्तर नंबर ऑफ वैकेंसियों के बारे में जानकारी यहाँ पे दी गई है, जहाँ पे लगभग चार हज़ार पाँच सौ इक्यानवे पदों पर आपको भर्तियाँ देखने को मिलेंगी दो हज़ार तेईस के जनवरी मंथ के अंदर। इसके बारे में आपको आगे जानकारी देंगे कैसे आप लोग नोटिफिकेशन को डाउनलोड करेंगे। एक दूसरा नोटिफिकेशन उसके बारे में आपको जानकारी दे देते हैं। तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि MES military engineer services की तरफ से नई भर्ती दो हज़ार बाईस के लिए जारी हो चुकी है, जिसका नोटिफिकेशन अभी मैंने आप सभी को दिखा दिया है। जे स्टोनो मेट और एमटीएस जैसे पदों पर आप सभी को आवेदन करने का मौका मिलेगा। अगर आप लोग टेंथ पास कैंडिडेट हैं तो भी आप लोग आवेदन कर पाएंगे। महिला पुरुष दोनों के लिए बहुत ही बड़ा मौका आ चुका है अगर आप लोग आवेदन करना चाहते हैं। फॉर्म फीस यहाँ पे कुछ कैटेगरीज का लगेगा, बाकी सभी कैटेगरी के कैंडिडेट बिल्कुल निःशुल्क में आवेदन कर पाएंगे। ऑल इंडिया लेवल की आपको जॉब भी देखने को मिलेगी। चूंकि एक डिफेंस जॉब है इसलिए आपको भारत के किसी भी राज्य से आवेदन करने का मौका मिलेगा। चार हज़ार पाँच सौ इक्यानवे पदों पर आपको आवेदन करने का मौका मिलने वाला है। अठारह से लेकर तीस साल आपकी एज रहेगी, जहां पे वेतन आपको लगभग पच्चीस हज़ार रुपये तक देखने को मिल जाएगा मंथली का। इसके अलावा और जो जानकारी है वो वेबसाइट के माध्यम से दी जाएगी। अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें ताकि आपको आगे अपडेट मिलती रहे। चलिए चलते हैं आज के अपने मेन टॉपिक और ऑफिशियल वेबसाइट पर। दोस्तों आपको आवेदन करने का, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। इसके अलावा आप लोग गूगल पे जाके fast job dot co dot com type करेंगे, आपको ये वेबसाइट मिल जाएगी। यहाँ पे मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। देखिए fast job dot co dot com type करने पे आपको ये पेज, ये वेबसाइट मिलेगी। गूगल पे जाके एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है डोमेन के हिसाब से भी, और आप लोग एक बार अगर सर्च कर देंगे तो काफ़ी हेल्प हो जाएगी मेरी। यहाँ पे देखिए fast job dot co dot com, ध्यान रखिएगा। यहाँ से जब आप लोग नीचे आएंगे तो फर्स्ट नंबर पे आपको मिलिट्री इंजीनियर सर्विसेज भर्ती दो हज़ार तेईस की डिटेल मिलेगी, जहाँ पे आपको अप्लाई ऑनलाइन चार हज़ार पाँच सौ इक्यानवे पोस्ट वैकेंसीज के लिए करना होगा। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है, आप लोग होम पेज पे आ जाएंगे। होम पेज पे आने के बाद आपको बता दिया छः हज़ार छः सौ सत्तर पदों पे Notification Out किया गया, जहाँ पे आपको ग्रुप बी और सी की वैकेंसियाँ मिलेंगी। न्यू वैकेंसी है, यहाँ पे आप लोग फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ से नीचे आएंगे तो आप लोगों को देख सकते हैं मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज भर्ती है। डिपार्टमेंट आपका मिलिट्री इंजीनियर सर्विसेज रहेगा, जहाँ पे एमटीएस की, मेट की, प्यून की, एलडीसी की, यूडीसी की और अदर पोस्ट वैकेंसियाँ देखने को मिलेंगी। चार हज़ार पाँच सौ इक्यानवे पोस्टें मिलेंगी। जनवरी से लेकर फरवरी के बीच में आपकी डेट्स अवेलेबल हो जाएंगी, हंड्रेड परसेंट गारंटेड। और इसके बाद आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। यहाँ से जब आप लोग नीचे आएंगे तो देख सकते हैं, मैं आपको वैकेंसियाँ बता देता हूँ। जेई सिविल में 97 पोस्ट है, जेई ईएम में 71, जेई क्यू एस एंड सी में इक्यावन यानी 51 और इसके बाद ड्राफ्ट्समैन की 54, सुपरवाइजर की एक, स्टोर क्लर्क या स्टोर कीपर की 18, यूडीसी की यहाँ पे 68 पोस्टें हैं, एलडीसी की 212 पोस्टें हैं, स्टोनों की 19 और सीएमडी की 145, एमटीएस की 275 और इसके बाद चौकीदार की एक और यहाँ पे मीटर रीडर की 15 और केनमैन की एक और मेट की सबसे ज़्यादा तीन हज़ार पाँच सौ तिरसठ पदों पर यहाँ पे भर्तियाँ होनी है, जहाँ पे दसवीं पास कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। टोटल चार हज़ार पाँच सौ इक्यानवे पदों पर भर्तियाँ होने वाली हैं इस बार। यहाँ पे ten twelve pass, diploma, graduate pass अलग अलग पोस्ट के लिए आवेदन कर पाएंगे। इसके बाद अगर हम बात करें कैसे कितना आपका एज रहेगा तो अठारह से लेकर तीस साल वाले कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। देन बात करते हैं सिलेक्शन के बारे में, तो यहाँ पे एग्जाम, फिजिकल और मेडिकल के साथ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बेस पे आप सभी का चयन होना है। देन इसके बाद बात करते हैं Syllabus क्या रहेगा। देखिए आप लोगों का Syllabus ओ एम आर बेस्ड आपका एग्जाम होगा, जहां पे 120 मिनट यानी कि पूरे दो घंटे का समय मिलेगा, जिसके अंदर आपको 100 क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे और 125 क्वेश्चन यहाँ पे टोटल जो है तो बनेंगे। और यहाँ पे देख सकते हैं कि टोटल यहाँ पे 100 नंबर का रहेगा, 125 जो है तो क्वेश्चन रहेंगे, 120 मिनट का टाइम है और 0.25 यानी कि वन अपॉइंट फोर का यहाँ पे आपको निगेटिव मार्किंग भी देखने को मिलेगा। रिटन एग्जाम का पैटर्न क्या रहेगा, जनरल इंटेलिजेंसी एंड रीजनिंग 25 नंबर 25 यहाँ पे क्वेश्चंस मिलेंगे। जनरल अवेयरनेस आपको मिलेगा, जहाँ पे यहाँ पे 25 जो है तो नंबर ऑफ क्वेश्चन और 25 नंबर न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड के लिए 25 क्वेश्चन 25 नंबर और जो यहाँ पे एक और स्पेशलिस्ट वाला टॉपिक है यहाँ पे आपको 25 क्वेश्चन के 50 नंबर तक देखने को मिलेंगे। तो मेक श्योर कि आप लोग इस फोर्थ नंबर वाले सब्जेक्ट चैप्टर को अच्छे से क्लियर कर ले, क्योंकि इसका एक क्वेश्चन का दो नंबर मिलने वाला है। पे स्लिप की बात करें, नॉर्मली इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये का वेतन है, बाद में आपको पोस्ट वाइज बताया जाएगा। अप्लीकेशन फीस काफ़ी नॉर्मल सी है, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का सौ रुपये। बाकी अगर आप लोग किसी और कैटेगरी के कैंडिडेट हैं तो आप लोग निःशुल्क आवेदन कर पाएंगे। आवेदन आपको कैसे करना है इसके बारे में यहाँ पे जानकारी दी गई है। साथ ही साथ जब आप लोग नीचे आएंगे तो आपको नोटिफिकेशन भी दे दिया गया है, जहाँ से आप लोग अपनी पोस्ट को चेकआउट कर सकते हैं। इसके बाद जब आप लोग नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे क्वेश्चन आंसर का पूरा का पूरा सीरीज मिलेगा और इसके बाद लीव कमेंट का ऑप्शन मिलेगा। कमेंट के अंदर अगर आपको फुल नोटिफिकेशन चाहिए और नया नोटिफिकेशन चाहिए तो आपको अपना क्वारीज को पोस्ट करना होगा पोस्ट कमेंट की बटन पे क्लिक करके।
बहुत ही जल्दी सारे लिंक प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। आप लोग timely fast job dot co dot com visit करते रहिएगा, यहाँ पे आपको कंप्लीट जानकारी मिलेगी डिफेंस जॉब से रिलेटेड। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।